हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे एक very important very very important update जो all CMA foundation inter final June 2024 students के रिगार्डिंग वेरी इंपॉर्टेंट है। Now first of all update बताऊं उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा स्टूडेंट्स, अगर आप सभी यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड जो साइड में बेल आइकन वाला बटन से प्रेस कर देना ताकि CMA एग्जामिनेशन रिगार्डिंग कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट अनाउंसमेंट और नोटिफिकेशन आप मिस ना कर पाए। इस वीडियो में हम बात करेंगे अगर आप cma foundation इंटर या फाइनल का एग्ज़ाम जून में देने जा रहे हो तो एक क्वेरी आती है सर क्या क्या कैरी करना चाहिए हमको हमको अपने एग्ज़ाम में ले जाने के लिए। तो आप देखेंगे कि ICMAI ने आपको आपके एग्जामिनेशन में क्या क्या ले जाना चाहिए उससे रिगार्डिंग गाइडलाइंस ऑलरेडी रिलीज़ किया है। बहुत सिंपल सा है, देख सकते हैं special permission letter receive from the institute granted extra time और सच सब्सक्राइब राइट और extra time and scribe of applicable. ये कौन से स्टूडेंट एलिजिबल होते हैं इसके लिए, जो कोई हैंडीकैप होते हो और वो लोगों ने अप्लाई किया हो एक्स्ट्रा टाइम के लिए तो उनको एक स्पेशल परमिशन लेटर कैरी करना पड़ता है। अब लॉकडाउन तो ख़त्म हो गया, बट ICMAI जो है हमेशा एक चीज़ नोटिस करती है कि आपको फेस मास्क लेके आना है आपके एग्जामिनेशन में। तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम फेस मास्क लेके जाए कि ना जाए। आप लेके जाएंगे तो भी गुड है, बट मैं सजेस्ट करूँगा लेके जाना चाहिए because ये गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग है। और एक क्या है 50 या फिर 100 एम एल का एक सैनिटाइज़र, हमें अल्सो सैनिटाइज़र तो कैरी करना चाहिए because no need कि लॉकडाउन हो या ना हो, हम अपने हाथों को स्वच्छ रखना चाहते हैं और अच्छे से लिखना भी चाहते हैं तो एक सैनिटाइज़र कैरी कर लेना। No more twenty to thirty rupees का आएगा। अब वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ से स्टार्ट हो रहा है तो ज़रूर से ध्यान से अच्छे से देखना। आपको आपके एग्जामिनेशन में स्टेशनरी आइटम लेके जाना है, उसमें क्या होगा, pen, pencil, eraser, ordinary, non programming और यहाँ पे non programmable not scientific calculator. एक बहुत नॉर्मल कैलकुलेटर आपको कैरी करना है आपके एग्ज़ाम में। आप स्केल कैरी कर सकते हो, जैसे कि हर कोई स्केल कैरी करता है। अदर जो कुछ भी आपको लगे कि रिक्वायरमेंट होगा आपके एग्जामिनेशन में तो कैरी करना। पेन जो होगा चार पांच एक्स्ट्रा पेन कैरी करना, पेंसिल दो तीन कैरी करना। कैलकुलेटर अगर आपको लगे कि आपका थोड़ा सा कंडीशन ठीक नहीं है तो एक न्यू कैलकुलेटर खरीद लेना, बट याद रहे कि नॉन साइंटिफिक होना चाहिए। और आपका जो पाउच, अब यहाँ से देख सकते हैं कि पाउच की बात होती है, writing examination in a transparent pouch pouch. और क्या है, ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल, जो आप बॉटल कैरी करेंगे वो ट्रांसपेरेंट होना चाहिए। ट्रांसपेरेंट का मीन है कि आज इस पार से उस पार दिखना चाहिए, जैसे कि कोई नॉर्मल बिसलेरी की बॉटल हम लेते हैं तो इस पार से उस पार दिखता है, वही लेके जाना चाहिए। और कुछ भी ड्रिंकिंग वाटर will भी आपको एग्जामिनेशन में इस तरीके से ऐसा मतलब प्रोवाइड कुछ अलग ड्रिंक करके मत जाना, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं। ट्रांसपेरेंट एग्जामिनेशन बोर्ड जो आप पैड कैरी करते हो जिसे हम कहते हैं, वो भी ट्रांसपेरेंट होना चाहिए। और बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, एक वॉच कैरी करते हैं। हर स्टूडेंट्स को वॉच कैरी करना चाहिए एज लाइक घड़ी। बट आपको एक चीज़ याद रखना कि आपके एग्जामिनेशन में जो आपका वॉच होगा उसमें कुछ भी एज लाइक इलेक्ट्रॉनिक नहीं होना चाहिए। जैसे कि हम आजकल का जो वॉच है इलेक्ट्रॉनिक है, हम टच करते ही टाइम दिखता है, सारे वॉच में टाइम दिखता है, बट उसमें डेट शो होता है, डिस्प्ले अदर फंक्शंस होते हैं, तो उस तरीके के वॉच को आप इग्नोर करना, एक नॉर्मल वॉच कैरी कर लेना। Have a great day student. यही कॉमन थिंग है जो हर CMA foundation inter final students को कैरी करना चाहिए। एडमिट कार्ड कैरी करो, आइडेंटिटी कार्ड कैरी करो, वेरी इंपॉर्टेंट है एडमिट कार्ड और identity card. Have a great day students. Again अगर आप सभी यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड जो साइड में बेल आइकन वाला बटन से प्रेस कर देना। Thank you student.